हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर आनंद व्यास फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त हैं, एंजॉय कर रहे हैं। Universal human values and professional ethics का सब्जेक्ट चल रहा है, अंतिम प्रहार की सीरीज चल रही है। इलेवन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे मैं आ गया हूँ, फोर्टीन तक हमें जाना है। जल्दी से देख लेते हैं इलेवन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाँ, प्रोफेशनल एथिक्स, ये वन ऑफ द मोस्ट मेरे तरफ से एक फेवरेट क्वेश्चन रहा है, क्योंकि एमबीए में मैंने इसमें भी प्रेजेंटेशन दी थी, इसलिए यह टॉपिक मेरे दिल के काफ़ी करीब रहा है। और प्रोफेशनल एथिक्स क्या होता है, और ये बार बार पूछा जाता है, ये आएगा ही part B, part A, part C, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन हमेशा ही ह्यूमन वैल्यूज़ की क्लास में मिलता ही है। क्या है ये प्रोफेशनल एथिक्स? एथिक्स आते हैं सबसे पहले, एथिक्स जो होते हैं वो गोल्डन रूल्स होते हैं जो हमेशा फॉलो करने चाहिए। जैसे कि हमेशा हमेशा सच बोलना चाहिए, हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए। एथिक्स आर गोल्डन रूल्स जो किसी भी क्लास, किसी भी सोसाइटी, किसी भी नेशन पे इक्वली इंप्लीमेंट होते हैं। ऐसा नहीं है कोई हिंदू है तो ही उसको सच बोलना चाहिए, किसी पर्टिकुलर कास्ट कम्युनिटी का है तो उसको सच नहीं बोलना चाहिए। सबके लिए किसी बड़ों का आदर करना चाहिए, तो ये सबके लिए इक्वल है, है ना। अगर आप अमेरिका में तब भी करना चाहिए, इंडिया में तब भी करना चाहिए, पाकिस्तान में तब भी करना चाहिए। तो ethics are the golden rules which are universally applicable. अब जहाँ पर ये वर्ड आगे लग जाता है प्रोफेशनल, तो जो प्रोफेशनल का मतलब क्या है, जब हम किसी स्किल ट्रेनिंग के अंदर, स्किल के अंदर ट्रेन होके एक पर्टिकुलर स्किल एनहांसमेंट होता है तो हम प्रोफेशनल कहलाते हैं। Like doctors are professional, lawyers are professional, CA are professional, MBAs are professionals. लेकिन बीए की डिग्री को प्रोफेशनल डिग्री नहीं बोलते हम। क्यों नहीं बोलते? क्योंकि उसके अंदर हमने कोई स्किल नहीं सीखी, हमने कुछ पढ़ा। जैसे बीए मैंने हिस्ट्री में करा, एमए हिस्ट्री में करा, तो हमने नॉर्मल चीज़ें सीखी। लेकिन अगर हम कोई बीबीए कर रहे होते हैं, एमबीए कर रहे होते हैं, है ना, बीकॉम कर रहे होते हैं, तो वो प्रोफेशनल डिग्री में आ जाता है। क्यों? क्योंकि हम उसके अंदर एक पर्टिकुलर स्किल सीखते हैं। लाइक अकाउंटेंसी हमने सीखी है ना, बीएससी कर रही है तो भी आपने उसके अंदर प्रोफेशनल कोर्स में नहीं आएगा। एमएससी को हम मान सकते हैं क्योंकि हमने एक पर्टिकुलर स्किल सीखी। MBBS is one of kind like डॉक्टरी, जिसके अंदर हमने एक पर्टिकुलर ट्रेनिंग, एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट से एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एक ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं, तो प्रोफेशनल कैटेगरी में आ जाता है। लाइक सीए, लॉयर्स, है ना, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, है ना, एमबीए प्रोफेशनल्स। तो ये मार्केटिंग के उन्होंने बिजनेस के अंदर उन्होंने स्किल लिए। अब प्रोफेशनल एथिक्स का मतलब अब यहाँ पर अब आपको आइडिया हो गया होगा। <coughs> आइडिया क्या है प्रोफेशनल एथिक्स के बीच में, कि जो प्रोफेशन पर universally applicable rules and regulation होते हैं और गुड रूल्स एंड रेगुलेशन, वो प्रोफेशनल एथिक्स होते हैं। लाइक कि हमें हमेशा ऑर्डर फॉलो करने चाहिए, वर्क पे टाइम पे आना चाहिए, डिसिप्लिनरी एक्शन लेने चाहिए, कंपनी के अगेंस्ट में कोई काम नहीं करना चाहिए, ऑनेस्टी रखनी चाहिए, उसके लूप होल्स दूसरे राइवल्स को नहीं बेचने चाहिए, है ना, बेचना ही नहीं चाहिए। मतलब देखिए, ईमानदारी से जॉब डिसिप्लिन से काम होना चाहिए, वर्क इथिक्स के काम होना चाहिए, अनड्यू एडवांटेज नहीं लेना चाहिए अपनी पोस्ट का, इंटीग्रिटी होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंशियलिटी होनी चाहिए, यानी कि आपको गोपनीयता बनाए रखनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, मतलब कि आप अपने वर्क से वर्क रखें, दूसरे बातों में मन न लगाए, चुगलखोरी न करें। कॉम्पिटेंस होना चाहिए, यानी कि आप अपनी क्षमताओं का विकास करते रहें और प्रोफेशनल एथिक्स में इसका पालन करते रहें।
रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, जो काम आपको असाइन करा जाए उसको आप अपनी जिम्मेदारी से करें। रेस्पेक्ट करना चाहिए अपने एल्डर्स की, अपने कलीग्स की, सबकी, और फेयर ट्रीटमेंट करना चाहिए सबके साथ में। ये छः सात पॉइंट है, मतलब कि एक अच्छे कर्मचारी को कैसा होना चाहिए वो सारे पॉइंट है। अच्छा कर्मचारी क्या करेगा, टाइम पर आएगा, टाइम मैनेजमेंट होना चाहिए, अपनी स्किल एनहांसमेंट करता रहेगा, कॉम्पिटेंस करेगा, ऑनेस्ट होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए, कॉन्फिडेंशियल थिंग्स को रखे, मीन्स के गोपनीय चीज़ों को रखे अपने पास, है ना, और फेयर ट्रीटमेंट करे, सबकी रेस्पेक्ट करे, अपने बॉस को ओबे करे, है ना। और टाइम मैनेजमेंट तो इसमें बार बार पॉइंट आता ही है। बस यही छः सात पॉइंट है। और आ, सच बोले आप इसमें लिख सकते हो, जैसे कि स्पीकिंग ट्रूथ, बट वो एथिक्स के पार्ट हो जाते हैं। प्रोफेशनल एथिक्स में वो maintain the decorum in the office, वो वाले सारे पॉइंट्स इसके अंदर लिखने चाहिए, मतलब कि एक अच्छा कर्मचारी। I hope ये पॉइंट समझ में आ गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसकी पीपीटी भी जल्दी आ रही है टेलीग्राम ग्रुप पे, तो मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।